Hi everyone, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत है। आज हम कवर करने जा रहे हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। यह हिमालयी नदी तंत्र में एक महत्वपूर्ण नदी तंत्र माना जाता है। यह एक पूर्ववर्ती नदी तंत्र है जो कि हिमालय के उत्थान से पूर्व भी उपस्थित थी और हिमालय को काट कर अपना रास्ता बना रही है। पूर्ववर्ती नदियां उन नदियों को कहते हैं जो नदियां ढाल के अनुरूप नहीं बल्कि अपने मार्ग पर बनी रहती और अपना स्वयं का ढाल बनाती हैं, मतलब स्लोप के अगेंस्ट भी बह सकती है। ब्रह्मपुत्र नदी मानसरोवर झील के निकट चेमा युंग डुंग ग्लेशियर से निकलती है। मानसरोवर झील के निकट से तीन नदियां निकलती है, एक सिंधु नदी निकलती है, सतलज नदी निकलती है और एक ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है। तो मानसरोवर झील के निकट चेमा युंग डुंग ग्लेशियर से निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी। तिब्बत में बिल्कुल ये भारत की सीमा के साथ पैरेलल चलती है और वहां पर उसे सांगपो कहा जाता है, सांगपो। फिर नामचा बरवा जो कि हिमालय का आखिरी पूर्वी किनारा है, वहां से यह यू टर्न लेते हुए दक्षिण की ओर मुड़ती है। जब ये नामचा बरवा से अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो वहां इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। जब दिहांग नदी में दिबांग और लोहित नामक दो नदियां जुड़ती हैं तब जाकर यह असम में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानी जाती है। मतलब ब्रह्मपुत्र नदी का नाम असम के मैदानी भागों में ही ब्रह्मपुत्र होता है। यहां एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं बता दूं कि जो नामचा बरवा से जब वो मुड़ती हैं तो वहां बहुत बड़ा गड्ढा बनाती है, बहुत बड़ा गार्ज बनाती हैं, जिसको दिहांग गार्ज कहते हैं, दिहांग गार्ज। असम घाटी क्योंकि समतल मैदान है ये, पर असम में याद रखेंगे कि यह रैंप घाटी में बहती है। रैंप घाटी उस घाटी को कहते हैं जहां पर एक तरफ पर्वत हो और एक तरफ पठार हो। तो रैंप घाटी के उत्तर में हिमालय और दक्षिण में शिलोंग का पठार होता है। असम से सदिया तक, या मैं कहूंगा कि असम से धुबरी तक, असम में सदिया से लेकर धुबरी तक ब्रह्मपुत्र नदी पूर्व से पश्चिम की ओर रैंप घाटी में बहती है।
ये भारत का सबसे ज्यादा बाढ़ प्रभावित क्षेत्र भी है, क्योंकि यह मैदानी भाग होने के साथ-साथ इस दिहांग गार्ज से बड़ी मात्रा में अवसादों को लेकर आती है। असम में ही इस नदी की चौड़ाई काफी ज्यादा होने के कारण यहाँ कई सारे नदी द्वीप बन जाते हैं। यहाँ माजुली नदी द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप निर्मित होता है ब्रह्मपुत्र नदी में ही। भारत में माजुली एक जलीय या नदी जलीय द्वीप जिला भी कहलाता है। अगर हम बात करें तो यह अब असम के बाद बांग्लादेश में प्रवेश करती है। बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। यह जमुना नदी बांग्लादेश में गंगा, जिसको पद्मा कहते हैं, उससे जुड़ती है और इन दोनों की संयुक्त धारा को पद्मा ही कहते हैं। लेकिन जब मणिपुर से निकलने वाली मेघना नदी, जिसका नाम बराक नदी भी है, मणिपुर से निकलने वाली बराक या मेघना नदी बांग्लादेश में इस पद्मा नदी से मिलती है, तो इस संयुक्त धारा को मेघना नदी कहते हैं, जो अंतिम रूप में मेघना नदी के रूप में बंगाल की खाड़ी में डेल्टा बनाती है, जिसको हम विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा भी कहते हैं। यहां एक बड़ी और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं कि ब्रह्मपुत्र ना तो अपने ओरिजिन में नाम ब्रह्मपुत्र है ना अंत में। अगर हम इसके नाम का सीक्वेंस देखें तो ओरिजिन में इसको सांगपो कहते हैं जो कि तिब्बत में है, अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग कहते हैं, असम में इसे ब्रह्मपुत्र कहते हैं, बांग्लादेश में इसको जमुना कहते हैं और इसका अंतिम रूप मेघना के नाम से जाना जाता है। इसकी लंबाई लगभग 2900 किलोमीटर है, कुल लंबाई, जिसमें लगभग 912 किलोमीटर के आसपास की लंबाई भारत में मिलती है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों में अगर हम बात करें तो दाहिने किनारे पर राइट साइड से तीन नदियां जुड़ती हैं, सुबनसिरी, भरेली और मनास। भरेली और मनास ये दाहिनी ओर से या राइट साइड से मिलने वाली हैं और लेफ्ट साइड से बाएं किनारे से मिलती हैं दिबांग, लोहित, धनश्री और कपिली। इसके अलावा इसकी कई छोटी-छोटी नदियां भी मानी जाती हैं। अगर हम बात करें असम में यह ब्रह्मपुत्र नदी गुम्फित मिएंडर मार्ग बनाती। मिएंडर मतलब जिस मार्ग में हम कह सकते हैं कि यह एक तरीके से गुम्फित नदी तंत्र का निर्माण करती है, घुमावदार नदी तंत्र का निर्माण करती है।
माजुली द्वीप के बारे में कुछ जानकारी और जुटा दूं मैं। माजुली द्वीप की लगभग लंबाई 90 किलोमीटर, चौड़ाई 20 किलोमीटर की कही जाती है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। माजुली भारत का एकमात्र नदी जिला है। ब्रह्मपुत्र नदी के मामले में ब्रह्मपुत्र नदी चीन, भारत और बांग्लादेश से बहती, इसलिए इसको एक अंतरराष्ट्रीय नदी का नाम भी दिया जाता है। साथ ही साथ ब्रह्मपुत्र के बारे में जो सबसे बड़ी बात है कि ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र हिमालयी नदी तंत्र में तीसरा सबसे बड़ा नदी तंत्र, मतलब भारत के नजर से और आकार के नजर से दूसरा सबसे बड़ा नदी तंत्र बनाता है। तो आप लोगों को बता दूं मैं कि अब Unacademy का ऑफलाइन बैच भी आ रहा है हिंदी माध्यम के लिए मुखर्जी नगर में। हिंदी माध्यम में ऑफलाइन बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ इस समय Unacademy ही क्यों, बाकी कोई क्यों नहीं, क्योंकि एक तो दो वर्षों के अद्भुत रिजल्ट है। ये रिजल्ट ऐसे नहीं है जिन्हें आप कहेंगे कि खरीदे गए हैं, ये रिजल्ट ऐसे नहीं है जो केवल इंटरव्यू से आए हुए हैं, बल्कि प्लस के विद्यार्थी भी ये सिलेक्शन दिखाते हैं। इस बात के प्रमाण है कि पिछले दो वर्षों में Unacademy के शिक्षकों द्वारा सबसे बेहतरीन क्वालिटी वाला कंटेंट उपलब्ध कराया गया। कोरोना के दौर से लेकर अभी तक में सबसे बेहतरीन सफलतापूर्वक चीजों को पूरा करने वाला एकमात्र ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मैं कह सकता हूं। इस समय 50% का ऑफ, अप टू 50% का ऑफ मिल रहा है कुछ कोर्सेस में, खास करके तीन वर्ष के जो कोर्सेस हैं उसमें सीधे 50% तक की छूट मिल रही है। और यदि हम देखें तो लगभग ₹1750 रुपए प्रति माह का एक खर्च आपको आएगा यदि आप एक तरीके से पूरी फीस को डिवाइड करें 18 महीनों में, 24 महीनों में, तो आपको ये खर्च मिल दिखता है।